Genetics, आनवन्सिकी प्रतम वीडियों में अपने टर्मिनोलाज आनवन्सिक्ता संबंधित सब्दाउली काधियान किया अब हम लोग दूती वीडियों पढ़ेंगे Mendel's Law of Inheritance Mendel के वंसागती के नियम इनोंने वंसागती संबंधी ती नियम प्रस्तुत किये थे मेंडल ने अपने प्रियोग गार्डेन पी उद्यान मटर पौधे पर किया था जिसका बैज्यानिक नाम पाईसम सेटाइवम होता है गार्डेन पी का सेलेक्षन ही मेंडल की सफलता का मुख्यकार था मेंडल ने आठ वर्सों 1856 से 1864 तक अपने प्रियोगों को अनवंसिक लक्षणों के तुलनात्मक विन्ताओं के वनसागती का कई प्रियों तक धिन किया और आकड़े जुटाते रहे फल्सुरूप ये सफल हुए उद्यान मडर का चेहन उद्यान मडर को उगाना आसान होता है क्योंकि ये एक वर्सी पहधा है इनमें अनेक विप्रित तुलनात्मक लक्षण पायाते हैं इनमें सुअ परागण कृतिम रुप से हो जाता है फल्सुरूप सुद्य लक्षण प्राप्त होते हैं और मडर में कृतिम रुप से परपरागण आसानी से करया जा सकता है मेंडल ने अपने निसकर्शों का सांख की बिश्रेशल किया और गुरात्मक लक्षणों का मात्रात्मक बिश्रेशल किया और सफल मेंडल के वनसागती के नियम मेंडल ने तीर नियम प्रत्पाधित किये थे पहला प्रभाविता का नियम दूसरा प्रिथक कराने की प्रक्रिया एक ही जाति के दो अलग अलग द्विलिंगी पुस्पों को ले लेते हैं एक पुस्प के नरजनांगों को तोड़ देते हैं और दूसरे पुस्प के नरजनांगों का इस पुस्प के उपर प्रागल क्रिया कराते हैं प्रेडल ने मटर के तुलनात्मक विविंताओं वाले फिनोटिपिक करेक्टर्स के कुल साथ वन्स प्रम प्रागत आनुवन से कलक्षणों का चेन किया फूलों का रंग बैगनी और सफेद फूलों के स्थिती अक्षवर्ती और अग्रस्त तने के लंबाई लंबा और ओना कची फली का रंग हरा और पिला पके फली क्याकरती फूली हुई और बीच विच में दबी हुई बीच पत्रों का रंग पीला और हरा। लाओ दोमिनेंस प्रभाविता का नियम। लाओ दोमिनेंस अग्षण वाले पहुदों के बीच संक्र्ण करा जाता है तो उनकी संतानों में प्रभाविता का नियम। विरोधी लक्षण में से एक डॉमिनेंट प्रभावि होता है जो प्रदर्शित होता है तता दूसरा प्रभावि होता है जो प्रदर्शित नहीं होता इसे ही प्रभाविता का नियम का जाता है मेंडल ने एक संक्र संक्रद्वरा इस नियम का प्रद्वादन किया में मोनो ह सफेद पुस्ट में क्रास कराने के बाद पर्थम पिडी में सभी पुस्प लाल रंके हो गए जब एक पोधा लंबा लिया दूसरा पोधा बोना लिया पर्थम पिडी में सभी पोधे लंबे हो गए तो इनों ने जो गुड पर्थम पिडी में परदसित होता है उसे प्रभा आविगुड का और इस नियम को प्रवाविता का नियम का। Law of segregation of gametes or purity of gametes. The law of segregation states that alleles segregates randomly into gametes. When gametes are formed, each alleles of one parent segregates randomly into the gametes, such that half of the parent's gametes carry each alleles. आर्द सुत्री विभाजन द्वारा युगमक निर्माण के शमय जीन जोड़े के एरिल से एक एरिल प्रितक हो जाता है और दो में से एक कारक प्रव्थ होता है. इसे ही प्रितक कड़ का नियम कते हैं. प्रतेक युगमक में पहुचने वाला कारक सुद्ध होता है इसे ही युगमकों की सुद्धता का नियम करते हैं प्रतकण के नियम के व्याख्या करने के लिए प्रभाविता के नियम के अनुशार प्रतम पीडि में प्राप्त संकर पोधों को लेकर इसमें स्वप परागण कराते हैं और ये अफ्टू पीडि में पूनेट के चो खाने की पीधी द्वारा अलग-अलग युगमकों नर युगमकों को एक ओर और मादा युगमकों को एक और लिख देते हैं इनका आपस में गुड़ा करते हैं हम देखते हैं कि प्रतम भाग में केप्टलार, केप्टलार अर्थात सुध लाल पोधे प्राप्त होते हैं, इन दो घानों में केप्टलार, इसमालार अर्थात संकर पुष प्राप्त होते हैं, और तिसरा इसमालार, इसमालार अर्थात सुध सफेद पुष प्राप्त होते ह अर्थात तीन समंदे एक के अनुपात में फीनोटाइप अनुपात और एक सुद लाल, दो संकरलाल, एक सुद सफेद अर्थात जीनोटाइप अनुपात एक समंदे, दो समंदे, एक के अनुपात में प्राप्त होता है अर्थाद सफेद का गुड़ प्रिथम पीड़ी में प्रभावी गुड़ के काड़ तो चिपा रहता है लेकिन ये अफ्टू जेनरेशन में वह प्रितक हो जाता है इसे ही प्रितकड का नियम कते हैं लाफ इंडिपेंडेंट एसाट्मेंट स्वतंत्र अभ्यूवन कनियम एक आनवंस की लक्षर के दो तुलनात्मक रूपों के कारक प्रितकड में एक दूसरे से अलग होकर किसी भी अन लक्षर के किसी भी रूप के कारक से स्वतंत रूप से मिल सकते हैं और पुरर सेयोजिक रूप रूपक से मिल एक दिर्ष्रूप रूप रूपर कर सकते हैं। The principle of independent assortment describes how different genes independently separates from one another when reproductive cell develops. Independent assortment of genes and their corresponding threats was first observed by Gregor John Mendel in 1865 during his study of genetics in bee plants. Dye hybrid cross are inheritance of two genes. Mendel ने चुनेवे साथ आनोंसिक लक्षडों में से दो दो लक्षडों की एक साथ पनसागति का अधन करने है तो मटर के पौधे में द्वी गुण संक्रण अर्थाथ Dye hybrid cross करया. इन्होंने सुत्य पौधों के दो गुण को लिया एक बीज का आकार गोल और जुरिदार बीज का रंग पीला और हरा और दोनों गुण को ध्यार में रख करके क्राश करया. प्रभाविता के नियम कनसार प्रथम प्ली में सभी पौधे संकर प्राप्त होते हैं. और दोनों आपस में मिलते हैं तो संकर प्राप्त होते हैं. प्रभाविता हुण केवल एक जिन के द्वारा परदसित हो जाता है. अथ्वा दोनों जिन एक साथ रहेंगे तो अपने प्रभाव कोत्पन करते हैं जैसे अगर हम 20 का आकार गोल को लें तो दोनों युगमक केप्टल आर केप्टल आर एक साथ हो या केवल एक केप्टल आर अकेले हो तो वह गोल के गुड को परदसित करेगा लेकिन अप्रभावी गोल जब तक दोनों युगमक एक साथ नहीं होंगे तब तक वह अपने गुड को परदसित नहीं करता जैसे जुर्दार के लिए जब तक दोनों इसमालार इसमालार एक साथ नहीं होंगे युगमक तब तक वह अपने गुड को परदसित नहीं करेगा मेंडल के डाई हाब्रेट क्रास की व्याख्या करने है तू यफवन ली में प्राप्त शंकर पौधों का पुनेट स्कौायर मेथड द्वारा चोक और खानों में इन युगमकों को दोनों और लिख लेते हैं एक और केप्टल वाई इसमाल वाई दूसरी और केप्टल आर इसमाल आर जब इनका हम गुड़ा करते हैं तो पहले खाने में केप्टल वाई केप्टल आर दूसरे में केप्टल वाई इसमाल आर तीसरे में इसमाल वाई केप्टल आर चोथे में इसमाल वाई इसमाल आर प्र प्रोक्त चार युगमुकों के जोणों को करम से दोनों और दोनों युगमुकों का आपस में गुरा करते हैं प्रतम खाने में, केप्टल आर के साथ केप्टल आर, केप्टल आर के साथ केप्टल आर, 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 12 प्रकार से युगमक प्राप्त होते हैं हम लोग पुनेट स्क्वाइर मेथड दोरा युगमकों को अरेंज करने के बाद ध्यान से देखेंगे जैसा कि मैंने बताया था कि गोल और पिला गुड़ प्रभावी गुड़ है अर्थात केप्टल आर केप्टल आर जब एक साथ हो या केवल एक केप्टल आर हो तब गोल का गुड़ लिखते हैं केप्टल वाई केप्टल वाई एक साथ हो या केवल एक केप्टल वाई एक करते हैं बारहों खाने में युगमकों को भ्योस्थित करने के बाद हम ध्यान से देखेंगे जहां भी एक कैपिटल आर या एक कैपिटल वाई होगा वो गोल और पीला का गुड़ परदस्थित करेगा इस प्रकार एक त्रिफुज बनता है जिसमें नौ पोधे ऐसे होते हैं जो गोल और पीला गुड़ को परदस्थित करते हैं इसके बाद एक त्रिफुज और बनता है जिसमें तीन पोधे आते हैं कैपिटल आर अर्थात गोल और इसमाल वाई इसमाल वाई अर्थात हरे रंग के गोल हरे तीन पोधे प्राप्त होते हैं जिनको आप त्रिफुज प्राप्त होते हैं जूरिदार सिम्ल की लाइट में बनता है मíchल उस्माल की इस प्रकार मेंडल के तृती नियम स्वतंत्र अपविवन के नियम में नौ समंदे, तीन समंदे, तीन समंदे, एक का फिनो टाइप अनुपात प्राप्त होता है। अब हम लोग मेंडल के तृती नियम का पिसले सल करेंगे। नौ पोधे गोल पिला प्राप्त हो गए। 3 पोधे, गोल हरेर 3 जुरुदार मिला, 1 पोधे जुरुदार हर घृूटेशंु एक पोधे जुरुदार हरे मिला, यहां पे हम दहुंगे कि तीन पोधे जो गोल और हरे मिले यह नए पोधे थे, क्योंकि गोल का गुड जो गृds अर्थात एक नया स्योग बना इस नियम द्वारा यहां सिद होता है कि युगमक शुद रोता है और वह अनिमित घटी से नय-नय स्योग बनाता है फल्स रूप पाधों में विनता हुत पन होता है। अर्थात युगमक सुधोता है और वो स्वतंत्र रूप से एक पिडी से दुसरी पिडी में नए नए संयोग बनाता है जिसे इंडिपेंडेंट एसवाटमेंड या स्वतंत्र अभ्योन का नियम करते हैं इस नियम के अनुशार ने ने पौधों का विकास होता है ने ने जन्तों का विकास होता है ने ने गुणों का विकास होता है और विविन्ता अत्पन होती है यही विविन्ता चयोई विकास का कड़ होती है धन्यवाद